In the name of Allah, the most beneficent and the most merciful. आज हमारा टॉपिक है Ted Hughes. Ted Hughes English poet है, इंग्लिश शायर है, बहुत मशहूर शायर है। Ted Hughes 1930 ईस्वी में यॉर्कशायर में पैदा हुए। इन्होंने कैम्ब्रिज में तालीम हासिल की। इन्होंने अमेरिका की मायानाज शायरा सिल्विया प्लाथ से शादी की, जिसने ख़ुदकुशी कर ली। इसकी नज़मों का पहला मजमुआ Hawk in the Rain, Hawk in the Rain उन्नीस सौ सत्तावन में शाया हुआ, जिसने लोगों में ख़ासी मकबूलियत हासिल की और ह्यूज़ को नुमायाँ शोहरत हासिल हुई। इसकी ज़्यादातर नज़में जानवरों और परिंदों से मुताल्लिक़ हुई हैं। इसकी ज़्यादातर नज़में जानवरों और परिंदों से मुताल्लिक़ होती हैं। ह्यूज़ को इनमें बहुत दिलचस्पी भी है। वो इनको गौर से देखता और इनकी छोटी छोटी हरकत भी उसके जहन पर नक्श हो जाती है। इसकी एक बहुत मशहूर नज़म दी थॉट फॉक्स है, जिसका हकीकत में मौजू तख्लीक का अमल है। इसमें तख्लीक के वक्त शायर के जहन को जंगल में रात के वक्त लोमड़ी की खामोश और बेआवाज़ हरकत से तशबीह दी गई है। रात के वक्त जंगल में लोमड़ी की हरकत को बड़ी खूबसूरती से बयान करता है। इससे ज़ाहिर होता है कि ह्यूज़ ने लोमड़ियों की हरकत व सकनात का बगौर मुताला किया है। यही कैफियत उसकी दूसरी नज़मों में भी मिलती है। इसकी एक और मशहूर नज़म पाइक है। पाइक एक खूंखार मछली है जिसकी तकरीबन लंबाई छः फुट तक हो सकती है। इस नज़म में भी पाइक मछली का वैसा ही गहरा मुताला है जिस तरह बाकी नज़मों में। नज़म के आखिर में पढ़ने वाले को यही एहसास होने लगता है कि पाइक दरअसल उस शर की एक अलामत है जो फितरत में छुपी है। ह्यूज़ अपनी लंबी नज़मों मसलन क्रो और गॉडेट में देव मालाओं के ज़रिए अपने ख़यालात का इजहार करता है। ये नज़में कुछ ज़्यादा कामयाब नहीं हैं। इनमें बेरहमी का अंसर मौजूद है, जिससे पता चलता है कि ह्यूज़ अपने आप को शर और खैर के फ़र्क से बालातर समझता है। फितरत में जो तवानाई या ताकत है वो सिर्फ़ उसका परस्तार है, वो सिर्फ़ उसी का परस्तार है।
Ted Hughes का तर्ज़ असलूब रिवायती है, मगर अंग्रेज़ी ज़बान में जो तवानाई और वुसअत है, ह्यूज़ उसका फ़ायदा उठाना बख़ूबी जानता है। इस तरह की, इस तरह उसकी निस्बत शेक्सपियर और जॉन डन से भी होती है। ये शेक्सपियर और उसकी पोइट्री का थोड़ा सा तारुफ़ है। ओके व्यूअर्स, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।